पैसा आए कहां से पैसा मुझा आए कहां ले समझाए सबको कोई पुरा हिसाब रे चुटकी आओ राजू तुम पर आओ आओ तुम भी तो गाओ मेरे साथ बाबा आप क्यों गा रहे हैं आप क्या गा रहे हैं यह है विकास के हिसाब का गाना बाबा देखना तो वो कौन आ रहे हैं पंचायत निधी सडक नाली पुलिया बनवाती हूँ पीने का पानी और बिजली भी लगती है मेरे पैसो से और भी कई काम करवाती हूँ मैं पंचायत निधी कहलाती हूँ राजु पहिया राजु पहिया वो देखो वो कौन है सामाजिक सुरक्षा निधी नाम है मिरा थोड़ा सहारा देना काम है मिरा विद्वा पेंशन विद्धा वस्था पेंशन ये विकलांग पेंशन शाला निधी विकास में सहयोगी है है ना शिक्षकों का वेतन निर्मान और मरम्मत का पैसा शात्रवर्ति का पैसा मध्यान भोजन का पैसा पोटली बाबा भला शिक्षकों के वेतन से गाउं का विकास कैसे होगा विकास तो सडक, बिजली, पानी से होता है ना वेतन मिलने से शिक्षकों की जिम्मेदारी होगी कि वो और अच्छा पढ़ा है अच्छी पढ़ाई गाउं की पढ़ाई अरे अरे मुझे मत भूलो भाई मुझे मत भूलो आंगनवाडी निदी नाम है मेरा मेरे पास भी है थोड़ा पैसा भोजन का पैसा कारेकरता का वेतन थोड़ा और पैसा पोशा का हार देना काम है मेरा बच्चे खाना खाते हैं तंदरुस तभी बन पाते हैं अरे अरे रोजगार गारंटी योजना या नहीं खोदना या नहीं खोदना गाउं तालाब बन रहा है वहां काम वाले लोगों को आपकी योजना के पैसों से मजदूरी मिलेगी हाँ उनको मजदूरी मिलेगी तो उनके घर चूला जलेगा हाँ और प्रसाद काका के खेत में कुवा बन रहा है वहां भी मजदूरी में आपका पैसा जाएगा और कुवे में जो सिमेंट और रेत लगी है न उसका भुकतान भी रोजगार गारंटी के पैसों से होगा इतना पैसा? किसका पैसा? स्कूल, आंगंदबाडी, पेंशन, रोजगार, पंचायत निधी, गाउं में ही लगता है सारा पैसा तो पंचायत का ही कहलाया इतना पैसा? गाउं का पैसा, हमारा पैसा, पंचायत में विकास का पैसा जाओ जाओ लेकिन जन्ता जान गई है अब वो देखेगी और पूछेगी भी हैं जन्ता क्या देखेगी सडक मजबूत है इसके क्या सबूत है शिक्षक वेतन पाते हैं पर क्या समय पर आते हैं छात्रवर्ती समय पर मिलती है क्या बच्चों की सेहत खिलती है सही काम हो रहा है या फरजी नाम हो रहा है बच्चों के भोजन में पोशन है या इसमें भी कुछ शोशन है निराशेत, विद्वा, अपंग, गरीब, पेंशन पाते हैं या धोका देकर कर्मचारी उनको तड़ पाते हैं पैसा, जाएकारे, पैसा, जाएकारे इतना सारा पैसा तो आता है हमारे गाओं में और सभी विकास के काम के लिए ही आता है तो फिर हम केवल पंचायत में आए पैसों की तरफ ही क्यों ध्यान दे सभी तरफ ध्यान देना चाहिए हमारी जिम्मेदारी है कि गाओं के विकास के लिए आए सभी पैसों का सही उपयोग हो